क्या आपको पता है अगर हम पल्स को अच्छी तरीके से पीच लें फियर उसके बाद ग्लासके अंदर हम नीबू के स्लाइस और पुदीने बाइश कर लेंगे और इसका एक जूस निकालकर तैयार कर लेंगे फिर उसके बाद हम इसके अंदर पल्स डाल देंगे फिर बहुत सारी आइस क्यूब डाल देंगे इसके अंदर और फिर इसके बाद हम इसके अंदर या आप सोड़ा डाल सकते हैं या फिर स्प्रैट डाल सकते हैं तो वह हम डाल देंगे तो इसको मिक्स कर लेंगे इसी तरीक के से हम पल्स टेस्टी मोजिटो बना कर तयार कर सकते हैं